नमस्कार दोस्तों, मेरे नाम राहुल साहु है, दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे, SAP SD मोडुल का सेगंड पार्ट, पिछली वीडियो हमने देखा था SAP Sales Order, उसके कुछ T-Codes देखे था और उसकी Process को समझा था, आज की वीडियो में भी हम सेम Outward Delivery पीजी आई करने से पहले अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए दोस्तों, आई आगे वड़ते हैं, दोस्तों हमने पार्ट बन में देखा था Sales Order, मैंने आपको उता है Sales Order का टीक ओड़ता, VA01, VA02, VA03, हमने Sales Order की प्रोसेस चेक कर सकते हैं, आज की वीडियों हम देखेंगे, पार्ट टू, आउट बन डिलेवरी, और उसे के साथ आप लोगों को बताऊंगा, PGI, क्या आउट बन डिलेवरी होती क्या है, और PGI क्या होती है, आई आगे बढ़ते हैं, और दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले एक ची दोस्तों, यह हम से कह रहा है, जब भी हम आउट बन डिलेवरी से जनरेट करते हैं, तो उसका मतलब होता है, और तो अगे बढ़न डिलेवरी में क्या क्या इंफरमेशन है, वो हम आगे देखेंगे कि अर्वन डिलेवरी में क्या क्या information include होती है next देलेवरी नोट is a document that accompanies a shipment of a goods it provides a list of the product and quantity of the goods included in the delivery a delivery note is also known as dispatch note और a goods received note दोस्तों delivery note क्या होता है delivery note का मतलब होता है कि जब भी हम SAP से order मनाने के बाद delivery note generate करते हैं तो delivery note में हमें some quantity कि customer ने हमें क्या order दिया है और order के against में हमने dispatch note क्या निकाला है हमारा जो dispatch note होगा उसी के according supervisor जो हमारा है वो customer को goods provide करेगा हमारे dispatch note के according वो customer को goods देगा कि हमारे पास goods कितनी available है इस टॉक में यह नहीं है वो पूरा हमारा delivery note present करेगा दोस्तों हम delivery note को dispatch note भी कहते है और goods receive note भी कहते है क्या होता कि जब भी हम delivery और print करते है print करने के बाद हम उससे supervisor को hand over करते है supervisor को hand over करने के बाद वो उसी के according goods go down से निकालता है go down से निकालने को बाद customer को देता है या तो वो buy vehicle ले जाया है customer या buy truck या xyz जो भी customer लेकिया है उसके according हम dispatch note के according हम customer को माल provide कर रहाते है यह हो गए हमारा dispatch note और outbound delivery लगबग सेम ही है दोस्तों जो हमारा outbound delivery है वह हमारा delivery note भी है हम delivery note को ही SAP में outbound delivery भी कहते है outbound delivery और delivery note दोनों काम सेम कर रहा है दोनों goods को represent कर रहा है product क्या है quantity कितनी है goods कितनी है यह तीनों चीजी हमें यह बता रहा है तो इसको हम dispatch note भी कहते है यह next रहे चलते है दोस्तों PGI क्या होती है post goods issue is the last step of delivery sip and processing post goods issue is a down when physical the goods are moved from warehouse or planned after delivery is fully picked after goods issue is posted for an outbound delivery the scope of for changing the delivery documents become very limited दोस्तों PGI हम से कह रहा है कि last step होता है delivery का इसका मतलब होता है जब भी हम PGI करते हैं तो हमारे warehouse से goods delivered हो गई है जैसी हमने PGI करा वो क्या करेगा PGI करते से ही S&P से stock को minus कर देगा stock को minus करने के बाद हम सपोस जैसे कि किसी ने 100 pen के requirement दी हमने 80 pen का PGI कर दी है 20 क्या दिखाएगी कि हमने warehouse से sale कर दी तो जब भी हम PGI करते है PGI करते से ही stock हमारा S&P से minus हो जाता है और इसका मतलब होता है कि हमने warehouse से goods डिस्पेच कर दी है और after goods issue दोस्तों क्या होता है कि बहुत कम chances होते हैं कि changes होगा जब भी हमने PGI कर दी तो लगवा को confirm होता है वह very limited chances होते हैं कि वह change होगा suppose जिस हमने delivery note PGI कर दी उसका party हम से फिर केती है एक requirement हो रहे हमें 10 pen ओर चाहिए तो हम क्या करेंगा उसका बापस order बनाएंगे delivery देंगे फिर PGI करेंगे सेम PGI में हम other material aid नहीं कर सकते हैं PGI होने के बाद PGI होने से पहले हम changes कर सकते हैं बट PGI के बाद हम changes नहीं कर सकते हैं PGI करते से ही goods हमारा stock से माइनस हो जाएगा next चलते हैं दोस्तों delivery note इस तरह का दिखता है मैं यह आपको example के लिए लिखे आया हूँ उपर सबसे पहले delivery note लिखा होगा date लिखी होगी कि किस date पर आप delivery note प्रिंट कर रहा है delivery note में information रहती है serial number, material code, material description और quantity quantity मांगी है तो उसका हमारे पास material code होगा सेप में material description दे रहा है और quantity तो इसके according हम क्या करेंगे सेप में पहले order डालेंगे order डालने के बाद यह delivery note सेप से print करेंगे और इसके according हम customer को माल delivered करेंगे क्योंकि यह delivery note हमारा stock से minus होगा जब यह PGI करेंगे तो PGI हमेसा इसी के against में होगी तो इस तरह से आपको delivery note दिखाई देता है कुछ कंपनिये क्या करती है कि delivery note के base पे ही goods delivery note नहीं निकालेंगे वह goods को go down से बाहर नहीं निकालेंगे और कुछ कंपनिये क्या करती है कि हमने औरली sales order बना दिये sales order के थ्रू ही go down में जाके material निकालने के बाद delivery note और PGI करते हैं तो best process यह है कि आप पहले sales order बनाए delivery note print out करें वह supervisor को दें delivery note देने के बाद आप उसको confirmation के बाद PGI करें फिर after invoice बनाए तो इस तरह से ही इसके process होती है next चलते सब्सक्राइब कर रहा है इसने SAP में order डाला order डालने के बाद delivery note print कि है delivery note print करने के बाद हमने इसको supervisor को दिया supervisor ने goods लिखी क्या-क्या देनी है तो इसी के basis पर वो देखा तो हम क्या करते हैं सब पहले order बनाते हैं सैब से delivery note print करते हैं वह supervisor को देते हैं supervisor delivery note चेक करता है goods को चेक करता है उसके आद वो customer को hand over करता है दोस्तों कभी-कभी क्या होता है जिसे हमने go down में गए go down 1 में जाके दिखा यार pen का stock तो जितना चीए तो अब लेवल नहीं है फिर go down 2 में देखा go down 2 में भी देखा इस stock अब लेवल है तो कभी-कभी हम जो हमारे पार delivery note है उसके according पूरी fully quantity दे देते हैं कभी-कभी कुछ goods हमारे पास available नहीं है तो हम उस delivery note में correction करके करने के बाद ही उसको provide कराते हैं suppose जैसे 100 pen 100 pen की जगा हमने 80 दी तो हम delivery note में 80 लिख देंगे उसकी PGI फिर 80 से होगी भी इस quantity कम से होगी नेक्स्ट चलते हैं हमें requirement क्या-क्या पढ़ती है delivery note के समय सबसे पहले हमें sales order number चीए जब भी हम सेफ में PGI करेंगे PGI करने से पहले sales order number चीए goods confirmation अगेंस delivery note जब भी हमारे supervisor या कोई बंदा goods को देखे आएगा customer को या फिर goods go down से निकालेगा उसका वह हमें confirmation देखा कि इतनी goods उसने दे दिये उसी के according हम पहले PGI करेंगे सेकर्ड हम इस्टोक quality में चेक करेंगे पीजाई करने से पहले कि इस्टोक हमारे पास है व्लेवल है सेफ में या quality में तो नहीं है quality में दी है तो उसे clear कराएंगे उसका पीजाई करेंगे फोर्थ हम सेफ में चेक करेंगे कि इस्टोक सेफ में आ गया है quality में है या नहीं या उसका इस्टोक है के नहीं है इन सब चीजों के हमें requirement होती है PGI के समय sales order नंबर इस्टोक हमारा ISAP में है या quality में है यह चेक करना उसी के बाद हम PGI कर सकते हैं नेक्स्ट चलते हैं इसके हम T-Code तेख लेते हैं टी-Code क्या होता है दोस्तों मेरी प्रीविएस वीडियों बताया था आपको V-01 sales order V-02 edit V-03 display V-05 water summary यह मेरी प्रीविएस वीडियो sales order के वारे में आप लोगों को बताया था कि उसके T-Codes होते हैं आज की वीडियों हमने द चरहेंगे V-02N और से PGI करेंगे और V-03N से हम display देख सकते हैं तो यह 3 T-Code होते हैं delivery के V-01 से delivery create होती है 2 से PGI होती है और 3 से display देखते हैं और invoice का part हम next वीडियो में देखेंगे next जलते हैं दोस्तों SAP में जब भी आप T-Code use करेंगे V-01N तो यहाँ पर आप टाइप करेंगे V-01N उसके बाद आपको इस तरह से screen दिखाई देगी तो आपका जो भी shipping point होगा आप वो plan डालेंगे order order number क्या है आपके order के date क्या है यह 3 चीज़े आपको यहाँ पर mandatory field आपको आप इसको supervisor को handover कर सकते हैं वो उसकी through माल को warehouse से निकालके customer को देगा delivery note बनने के बाद हम क्या करेंगे जिसे delivery note हमारा generate होगा उसके तो हमारा एक number generate होता है नंबर को हम VL02N में use करते हैं यहाँ पर हम नंबर को type करेंगे हमारा delivery note जो भी number होगा उसके बाद हमें इस तरह से screen दिखाई देगी जब भी हम VL02N में number डालते हैं हमारा delivery note नंबर उसके बाद यहाँ पर आपको screen दिखाई देगी यहाँ को material confirm करना है कि आपनो material कितना दि यहाँ डेट आएगी और यह से information feed होने को जिससे आपको इस्टोक अफलेबल होगा उसके आद आपको यहाँ पर PGI करने हैं जैसी आप PGI करेंगे तो यह आपकी PGI complete हो जाएगी और delivery बन जाएगी दोस्तों यह आपको doubt है कि delivery कैसे बनती है delivery क्या होती है तो मैंने इसकी already video upload क आप चाहें तो मेरी वो देख सकते हैं कि हम delivery को कैसे create करते हैं तो इस थरह से हम इसके delivery complete करेंगा तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने देखा कि हम आउड़ वन डिलेवरी को कैसे बनाते हैं उसका T code क्या होता है उसके टी कोड की आद पीजी कैसे करते हैं पीजी के नोट देंगे, VL02 एंस की PGI करेंगे, मैंने आपको इतना ही बताया है कि हम कैसे Outward Delivery निकालते हैं, उसका मतलब क्या होता है और PGI कैसे करते हैं, नेक्स वीडियो में Invoice देखेंगे, दोस्तों इसे रेटेट कोई डाउट होता है आप मुझे कमेंट्स में लिखकर पूश सकते हैं, मेरे परसने इमेल आइडियो वे मेल कर सकते हैं, आज के रिए इतना ही, थैंक्यू दोस्तों